प्यारे बच्चों, आज हम बात करेंगे मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया भाग दो के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम एक पूर्वावलोकन करेंगे भाग एक में जो कुछ भी हमने सीखा था। भाग एक में हमने बात की थी चीन से मुद्रण के शुरुआत के बारे में और किस तरह से मुद्रण क्रांति की शुरुआत हुई इसके बारे में। साथ ही हमने यह भी देखा था कि प्रिंट ने किस तरह से धार्मिक बहस को जन्म दिया और कौन से वो लोग थे और संस्थाएँ थीं जिसे प्रिंट का भय होता था। साथ ही हमने ये भी देखा कि यूरोप में किस तरह से प्रिंट की वजह से अध्ययन उन्माद पैदा हुआ और अंत में हमने ये भी देखा था कि फ्रांसीसी क्रांति में मुद्रण की क्या भूमिका रही थी। आज के महत्वपूर्ण विषय होंगे प्रिंट को लोकप्रिय बनाने के लिए कौन से कदम उठाए गए, साथ ही प्रिंट में कौन से नवाचार हुए और प्रिंट भारत कैसे आया। भारत में आने के बाद प्रिंट ने धार्मिक सुधारों में क्या भूमिका निभाई और महिलाओं तथा श्रमिकों के ऊपर प्रिंट का क्या प्रभाव पड़ा और अंत में प्रिंट और सेंसरशिप के आपसी संबंध को भी हम समझने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आज का अधिगम परिणाम देख लेते हैं। इस सेशन के अंत में शिक्षार्थी यूरोप में प्रिंट को लोकप्रिय बनाने के लिए विभिन्न उपायों का वर्णन कर सकेंगे। मैकेनिकल प्रिंटिंग के क्षेत्र में विभिन्न नवाचारों की पहचान कर पाएँगे। महिला और कार्यकर्ता वर्ग पर प्रिंट के प्रभाव का आकलन कर पाएँगे और साथ ही धार्मिक सुधार में प्रिंट की भूमिका का विश्लेषण भी कर पाएँगे। शुरुआत करते हैं और सबसे पहले यह समझने की कोशिश करते हैं कि यूरोप में बच्चों के बीच प्रिंट को लोकप्रिय बनाने के लिए कौन से कदम उठाए गए। तो सबसे पहली बात तो ये हुई कि बच्चों के लिए अगर कोई भी विषय अनुपयुक्त माना जाता था या अश्लील समझी जाती थी तो उन चीज़ों का प्रकाशन नहीं होता था। अठारह ईस्वी में फ्रांस में बच्चों के लिए एक समर्पित पूरी तरह से साहित्यिक प्रेस की शुरुआत की गई और जर्मनी में दो भाई थे जिन्हें ग्रिम ब्रदर्स कहा जाता था। उन्होंने किसानों से पारंपरिक लोक कथाओं का संकलन किया और बच्चों के लिए इसका प्रकाशन किया। अब हम लोग बात करेंगे कि महिलाओं के बीच प्रिंट को लोकप्रिय बनाने के लिए क्या कदम उठाए गए। तो उपयोगी ज्ञान के प्रसार के लिए बनी सोसाइटी के द्वारा इंग्लैंड में 1832 ईस्वी से 1835 तक पेनी पत्रिका यानी पेनी मैगजीन का प्रकाशन किया गया और इसमें उचित व्यवहार, नियमावली और हाउसकीपिंग पढ़ाने वाले मैनुअल प्रकाशित किए जाते थे।
साथ ही अध्ययन की वजह से जो प्रिंट के कारण लगातार बढ़ रहा था, कई महिलाएँ पाठकों के साथ-साथ लेखक भी बनी, जिनमें बहुत महत्वपूर्ण थीं जेन ऑस्टिन, ब्रॉन्ट सिस्टर्स और जॉर्ज एलियट। इसमें महिलाओं को दृढ़ इच्छा शक्ति, मजबूत व्यक्तित्व, दृढ़ संकल्प और सोचने की शक्ति से भरपूर एक व्यक्तित्व के रूप में दर्शाया जाता था। अब हम बात करेंगे श्रमिकों के बारे में, क्योंकि श्रमिक लोग जब फैक्ट्रीज में काम करते थे तो उनको पढ़ने के लिए समय कम मिलता था। तो ऐसी कोशिशें की गईं जिससे कि श्रमिकों के बीच भी प्रिंट को लोकप्रिय बनाया जाए। और इसका एक उपाय ये किया गया कि श्रमिकों, कारीगरों और निम्न मध्यम वर्ग के लोगों को शिक्षित करने के लिए उधार देने वाले पुस्तकालयों की स्थापना की गई। साथ ही 19वीं सदी के मध्य से कार्यावधि को भी छोटा कर दिया गया। उनको छुट्टी ज़्यादा मिली, जिससे कि श्रमिकों को अध्ययन अध्यापन कर अपना आत्मसुधार और आत्म अभिव्यक्ति के लिए समय मिले। साथ ही बहुत सारे ऐसे स्वशिक्षित श्रमिक लोग भी थे जिन्होंने श्रमिकों की समस्याओं और उनके समाधान के ऊपर लिखना शुरू किया और ये सारा चीज़ संभव हो पाया प्रिंट की वजह से। अब हम एक गतिविधि करेंगे। अब तक जो कुछ भी हमने सीखा है, आप एक छवि देख पा रहे हैं जो कि इंग्लैंड में एक रेलवे स्टेशन पर दिया हुआ विज्ञापन है। इस छवि को आप अच्छी तरह देखिए और ये बताइए कि ऐसे विज्ञापनों का जनता के मन पर क्या प्रभाव पड़ता क्या। क्या आपको लगता है कि हर कोई मुद्रित सामग्री पर एक समान प्रतिक्रिया रखता है? और अपने विचार आप अपनी कक्षा के सामने व्यक्त करें। अब हम बात करेंगे उन नवाचारों के बारे में जो प्रिंट के क्षेत्र में हुआ। न्यूयॉर्क में रिचर्ड एम हो नाम के एक व्यक्ति हुए जिन्होंने प्रति घंटे 8000 पृष्ठ छापने में सक्षम बिजली से संचालित एक वेलनाकार प्रेस बनाया। साथ ही 19वीं सदी के उत्तरार्ध में ऑफसेट प्रेस को एक बार में छह रंगों तक प्रिंट करने के लिए विकसित किया गया और 20वीं शताब्दी में ही विद्युत संचालित प्रेसों ने मुद्रण कार्य को और भी आगे बढ़ाया। इसके साथ ही स्वचालित पेपर रीलों की शुरुआत हुई। पहले पेपर हाथ से फीड करना होता था, अब वह ऑटोमेटिक हो गया। साथ ही पेपर फीडिंग के तरीके में भी सुधार किया गया और प्लेटों की गुणवत्ता भी बेहतर की गई। इससे प्रिंट में काफी सुधार आया। अब जब किताबें अधिक संख्या में छपने लग गईं तो किताबों को बेचने के लिए नई-नई रणनीतियां भी बनाई गईं। जैसे 19वीं शताब्दी में पत्रिकाओं को बेचने के लिए क्रमबद्ध तरीके से प्रकाशन किया जाने लगा। इसका मतलब ये हुआ कि जिस तरह से आजकल हम लोग अपने टीवी के ऊपर सीरियल देखते हैं, जिसमें कि एक कड़ी आज दिखाई जाती है और एक कड़ी कल या उसके बाद, और इस तरह से काफ़ी लंबे समय तक उनका प्रकाशन प्रशासन चलता रहता है, उसी तरह उपन्यासों को क्रमबद्ध तरीके से प्रकाशित किया जाना शुरू हुआ। और 1920 के दशक में इंग्लैंड में सीलिंग सीरीज यानी कि सीलिंग श्रृंखला के माध्यम से सस्ती पुस्तकों को छापने और बेचने का काम शुरू किया गया। इसके साथ ही सस्ते पेपर बैक संस्करणों का भी प्रकाशन शुरू हुआ और पुस्तक के ऊपर डस्ट कवर और बुक जैकेट भी लगाया जाना शुरू हुआ, जिससे कि उनकी सुंदरता में वृद्धि हुई। अब हम एक गतिविधि करेंगे। आप अपने माता-पिता से बात करें और पता करें कि आज की दुनिया में विज्ञापन के लिए कौन-कौन से प्लेटफॉर्म उपलब्ध हैं, विज्ञापनों पर लोगों का क्या असर होता है और किस तरह से वह उनके विचारों को प्रभावित करते हैं। साथ ही विज्ञापन हमारे उपभोग को कैसे प्रभावित करता है, इन सारे विषयों के ऊपर आप चर्चा कीजिए। अब हम बात करेंगे पांडुलिपियों के बारे में, क्योंकि प्रिंट के आने से पहले खास करके अगर हम भारत के बारे में बात करें तो पांडुलिपियां लिखी जाती थी। संस्कृत में, अरबी में, फारसी में और विभिन्न स्थानीय भाषाओं में पांडुलिपियां लिखी जाती थी, जो मुख्य रूप से तार के पत्तों पर या फिर हस्तनिर्मित कागजों पर लिखा जाता था। कई बार सुंदर चित्रण वाले पृष्ठ भी इन पांडुलिपियों पर बनाए जाते थे और इन पांडुलिपियों का संरक्षण सुनिश्चित करने के लिए लकड़ी का कवर लगाया जाता था और उनको दोनों लकड़ी के कवर के बीच में सिल दिया जाता था। लेकिन एक बड़ी समस्या ये थी कि पांडुलिपियां हमेशा सबके पढ़ने के लिए उपयुक्त नहीं होती थी, क्योंकि इनमें कई कमियां होती थी। जैसे पांडुलिपि लिखना अत्यधिक महँगा काम होता था, क्योंकि पांडुलिपियां तार के पत्तों पे लिखी जाती थीं, इसलिए ये काफ़ी नाजुक भी होती थीं और कई बार पढ़ने में भी आसान नहीं होती थीं, क्योंकि अलग-अलग लोगों की लेखन शैली अलग-अलग होती थी। इस कारण पाठक वर्ग पांडुलिपि पढ़ने में बहुत ज़्यादा कंफर्ट महसूस नहीं करता था। साथ ही पांडुलिपियों को अगर एक स्थान से दूसरे स्थान पर आपको ले जाना हो तो उठाने में अत्यंत सावधानी की ज़रूरत होती थी। तो पांडुलिपियों की ये सारी कमियां थीं, इसलिए प्रिंट के भारत आने में रास्ता आसान हुआ और सबसे पहले 16वीं शताब्दी के मध्य में पुर्तगाली मिशनरियों ने गोवा में सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस बनाया और जेसुइट पुजारियों ने 1674 ईस्वी तक कोंकणी और कन्नड़ भाषा में लगभग 50 किताबें उन्होंने छापी। 1780 में एक अंग्रेज जेम्स अगस्टस हिक्की ने अंग्रेजी में एक साप्ताहिक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया जिसका नाम था बंगाल गजट। अगर हम भारतीय पत्रिका की बात करते हैं तो गंगाधर भट्टाचार्य ने बांग्ला में सबसे पहले बंगाल गजट के नाम से ही एक गजट का प्रकाशन करना शुरू किया। इस तरह से प्रिंट भारत आया और भारत में भी प्रिंट के आने से धार्मिक सुधार के क्षेत्र में कार्य शुरू हुए, सार्वजनिक बहस शुरू हुई और इसका कारण यह था कि प्रिंट के आने के बाद विभिन्न धर्मों के मान्यताओं की नई-नई व्याख्याएँ प्रस्तुत की गईं, नए-नए विचार सामने आने लगे और आपस में डिबेट्स, बहस, डिस्कशन, इन चीज़ों को प्रोत्साहन मिलना शुरू हुआ और सार्वजनिक चर्चाओं में लोगों की भागीदारी भी बढ़ी, क्योंकि प्रिंट के कारण लोग अब पढ़ रहे थे और साथ ही अपना एक इंडिपेंडेंट व्यक्तिगत विचार भी विकसित कर पा रहे थे। इससे धर्म में काफ़ी परिवर्तन देखने को मिला। यदि हम प्रिंट और हिंदू धर्म के आपसी संबंधों की बात करें तो यहाँ दो तरह के लोग देखने को मिलते थे। एक वो जो हिंदू रूढ़िवादिता का समर्थन करते थे और दूसरे वो जो हिंदू धर्म में सुधार के समर्थक थे। जो लोग हिंदू रूढ़िवादिता का समर्थन करते थे वो लोग सती प्रथा, ब्राह्मणवादी पुरोहितवाद, मूर्ति पूजा, इन चीजों में तो विश्वास करते थे, एकेश्वरवाद में विश्वास नहीं करते थे, बहुदेववाद की प्रथा थी और अपने विचारों के समर्थन के लिए, उसको आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने समाचार चंद्रिका के माध्यम से एक प्रिंट शुरू किया जिसमें कि हिंदी रूढ़िवादिता को काफी समर्थन दिया जाता था। लेकिन इसके ठीक विपरीत ऐसे धर्म सुधारक भी थे जो समाज और हिंदू धर्म में सुधार लाना चाहते थे, जिनमें अग्रणी थे राजा राम मोहन राय। उन्होंने 1821 ईस्वी में संवाद कौमुदी के नाम से एक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया और धर्म सुधार को आगे बढ़ाया। साथ ही 1822 ईस्वी में उन्होंने ही दो फारसी अखबार की शुरुआत की जिसका नाम जाम ए जहाना और शमसुल अखबार था। इस तरह से धर्म सुधार के क्षेत्र में प्रिंट के कारण काफी विकास शुरू हुआ। अब हम बात करते हैं प्रिंट और इस्लाम के बारे में। अगर हम इस्लाम धर्म की बात करें तो उलेमा लोगों को इस बात का काफ़ी भय था कि अंग्रेजों के द्वारा मुसलमानों का लगातार धर्म परिवर्तन हो रहा था। मुस्लिम व्यक्तिगत कानूनों में बदलाव की आशंका भी उन्हें काफ़ी डर पैदा कर रही थी। साथ ही धार्मिक पुस्तकों का फारसी और उर्दू में अनुवाद इस वजह से आवश्यक हो गया क्योंकि अब साधारण मुसलमान के लिए भी धर्म का पढ़ना और उसकी मुख्य बातों को सीखना जरूरी महसूस किया गया। इसलिए धार्मिक समाचार पत्रों का भी मुद्रण प्रारंभ किया गया, जिससे कि साधारण जनता को धर्म से परिचित कराया जाए। देवबंद सेमिनरी ने अठारह सौ सड़सठ में जो स्वयं स्थापित हुआ था, उसने हजारों की संख्या में फतवा जारी करने शुरू किए और साथ ही मुस्लिम पाठकों को यह भी सिखाया गया कि रोजमर्रा के जीवन में उन्हें किस तरह से आचरण करना है और इस्लामिक सिद्धांतों का क्या अर्थ होता है, उनका पालन कैसे करना है, इन सब की जानकारी उन्हें दी गई। 19वीं शताब्दी में मुस्लिम संप्रदाय के अंदर बहुत सारे धार्मिक शिक्षणालय सामने आए और ये सभी अपने अनुयायियों की संख्या बढ़ाना चाहते थे और लोगों के ऊपर विरोधियों के प्रभाव को कम करना चाहते थे। उर्दू प्रिंट से इन सबको काफ़ी मदद मिली, क्योंकि उनके परस्पर विरोधी विचार पत्र पत्रिकाओं में छपते थे, उस पर खूब गर्मा-गर्म बहस होती थी और लोगों को अपना विचार बनाने का एक मौका मिलता था, जिससे लोगों की आपसी समझ भी बढ़ती थी। अब हम बात करेंगे प्रिंट और आम लोगों की। अगर हम प्रिंट का आम लोगों के संबंध की व्याख्या करें तो देखिए, मुद्रित और पोर्टेबल बुक जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से ले जाए जा सकते थे, इनके आने से लोगों में पढ़ने की ललक बढ़ी, क्योंकि अब अनपढ़ों के बीच भी इन पुस्तकों को पढ़ा जा सकता था और बड़ी संख्या में लोग उसे सुन सकते थे। इससे भारत के विभिन्न हिस्सों और विभिन्न समुदाय के लोग आपस में जुड़ से गए और अखबारों ने एक अखिल भारतीय पहचान वाली खबरों को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाया। इसका लाभ सब लोगों को हुआ। साथ ही प्रकाशन के कई नए रूप भी सामने आए, जैसे उपन्यासों का छपना। उपन्यासों के छपने से एक ऐसा अनुभव जो नई दुनिया और मानव जीवन की विविधता को पेश करता था। साथ ही गीत और लघु कथाएं, सामाजिक और राजनीतिक मामलों पर निबंध लिखे जाने लगे। अब कैरिकेचर और कार्टून भी बनने लगे और शिक्षित भारतीयों के द्वारा अंग्रेजों की नकल करने वाले मजाकिया कैरिकेचर और कार्टून छपने लगे।
साथ ही पेंटिंग भी बनने लगी, जिसमें आधुनिकता और परंपरा, साथ ही धर्म को लोगों के बीच किस तरह से लोकप्रिय बनाया जाए, इससे संबंधित पेंटिंग भी छपने लगे। अब हम देखेंगे कि महिलाओं और प्रिंट का आपसी संबंध कैसे स्थापित हुआ और इसका क्या लाभ हुआ। यदि हम महिलाओं की बात करें तो भारत में महिलाओं के जीवन और उनकी भावनाओं के ऊपर अब छपने लगा। इसलिए मध्यम वर्गीय घरों में महिलाओं का पढ़ना बढ़ गया, क्योंकि उनके पास थोड़ा समय भी होता था और सीखने की इच्छा भी होती थी। कई महिलाएँ जो स्वयं लिखने लगी, पत्र पत्रिकाओं में उनकी लेखनी का प्रकाशन भी शुरू हुआ। उदाहरण के तौर पे यदि हम रासुंदरी देवी का बात करें तो बंगाल में वह एक मध्यम वर्गीय परिवार से संबंध रखती थीं और उन्होंने अपने अनुभव के आधार पर अपनी आत्मकथा लिखी, जिसका नाम था आमार जीवन, यानी माय लाइफ, मेरी जिंदगी। राम चड्ढा जो स्वयं पंजाब के रहने वाले थे, उन्होंने महिलाओं को आज्ञाकारी पत्नियाँ कैसे बने ये सिखाने के लिए स्त्री धर्म विचार के नाम से एक पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया। बंगाल में बटाला एक स्थान था जो पूरी तरह से लोकप्रिय पुस्तकों की छपाई के लिए समर्पित था। साथ ही बहुत सारी ऐसी महिलाएँ हुईं जैसे ताराबाई शिंदे और पंडिता रमाबाई। उन्होंने उच्च जाति के हिंदू महिलाओं, खासकर विधवाओं के दयनीय जीवन के बारे में लिखना शुरू किया। वहीं कैलाश वासिनी देवी ने महिलाओं के अपने अनुभवों पर प्रकाश डालते हुए पुस्तकें लिखनी शुरू की। इस तरह से कई महिलाओं ने लेखनी भी शुरू की और उनकी लेखनी को बड़े स्तर पर पढ़ा भी गया। अब सवाल ये उठता है कि क्या महिलाओं के लिए प्रिंट, उनकी अध्ययन, उनके पढ़ाई की ललक को सब लोगों ने स्वागत किया? तो इसका जवाब है नहीं, क्योंकि सभी परिवार उदार नहीं होते थे। कई रूढ़िवादी हिंदू परिवार यह मानता था कि अगर महिलाएँ पढ़ लेंगी तो वो लड़की शादी होने के बाद विधवा हो जाएगी। ऐसे ही मुसलमानों में यह डर हुआ करता था कि यदि लड़कियाँ उर्दू रोमांस पढ़ने लगेंगी तो भ्रष्ट हो जाएँगी, इसीलिए सब लोग महिलाओं के पढ़ने का विरोध करते थे। अब हम इसी पर आधारित एक गतिविधि करके देखते हैं।
आप यहाँ पर दो छवियाँ देख सकते हैं, छवि एक और दो। इनको ध्यान से देखिए और इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। समाज में हो रहे सामाजिक परिवर्तनों पर कलाकार क्या टिप्पणी कर रहे हैं और समाज में हो रहे किस तरह के बदलाव इस तरह की प्रतिक्रिया को भड़का रहे थे, इस पर भी चर्चा कीजिए। और ये भी बताइए कि क्या आप कलाकार के विचारों से सहमत हैं या नहीं। अब हम बात करेंगे प्रिंट और गरीब लोगों के आपसी संबंध के बारे में। गरीबों के लिए चौराहों पर बिकने वाली सस्ती छोटी किताबें छपने लगी, जो आप आजकल भी सड़कों के किनारे देख सकते हैं। साथ ही सार्वजनिक पुस्तकालय भी स्थापित किए गए, जहाँ वह जा सकते थे और पढ़ सकते थे। और कई सारे जो छोटी तथाकथित छोटी जाति के लोग हुआ करते थे, उनमें भी एक लिखने की परंपरा का शुरुआत हुआ। जैसे ज्योतिबा फूले ने गुलामगिरी नाम से एक पुस्तक लिखी, जिसमें उन्होंने जाति व्यवस्था के अन्याय के बारे में लिखा और अंबेडकर और पेरियार जैसे नेताओं ने जाति प्रथा की बुराइयों के ऊपर लेखनी चलाई। एक मील मजदूर हुआ करते थे जिनका नाम था काशी बाबा। 1938 ईस्वी में उन्होंने अपने अनुभव पर आधारित छोटे और बड़े का सवाल के नाम से कहानी लिखा। एक अन्य मील मजदूर थे जो कानपुर से थे और उनका नाम था सुदर्शन चक्र। उन्होंने कविताएँ लिखी थीं और उनकी कविताओं का एक संग्रह सच्ची कविताएँ के नाम से प्रकाशित किया गया। देखिए, मुद्रण पर नियंत्रण क्यों जरूरी हो गया? जिस अवधि की बात हम आप कर रहे हैं, इस समय भारत में अंग्रेजों का शासन था। अठारह के पहले देसी जो प्रेस थी, इसके प्रति अंग्रेजों में या तो एक इनडिफरेंट दृष्टिकोण था या फिर वह किसी तरह का इंटरफेरेंस नहीं कर रही थी। लेकिन अठारह का जो विद्रोह हुआ, जिसे हम भारतीय स्वाधीनता का पहला संग्राम कहते हैं, उसके बाद से प्रेस के प्रति अंग्रेजी सरकार का जो दृष्टिकोण था वह पूरी तरह से बदल गया, क्योंकि अंग्रेज काफी नाराज थे और वो देसी प्रेस पर लगातार सख्ती करने की मांग कर रहे थे, क्योंकि देसी समाचार पत्र अत्यंत ही मुखर राष्ट्रवादी हो गए थे और अंग्रेजी सरकार का लगातार विरोध कर रहे थे। अंततः अंग्रेजों के दबाव में 1878 ईस्वी में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पास किया गया और अब से सरकार ने विभिन्न प्रांतों में प्रकाशित होने वाले राष्ट्रीय समाचार पत्रों का नियमित रूप से ट्रैक रखना शुरू कर दिया।
साथ ही ये भी देखा जाता था कि कोई अखबार ऐसा कोई समाचार तो प्रकाशित नहीं कर रहा है जो राजद्रोह के दायरे में आता था। यदि अंग्रेज सरकार को ये लगता था कि किसी भी समाचार पत्र में कोई ऐसा समाचार प्रकाशित हो रहा है जो राजद्रोह को उकसाता है, तो पहले तो अखबार को चेतावनी दी जाती थी और यदि उस अखबार ने उस चेतावनी को नज़रअंदाज किया तो फिर प्रेस और प्रिंटिंग मशीनरी को पूरी तरह से जब्त कर लिया जाता था। लेकिन इसके बावजूद केसरी और मराठा जैसे अखबार छपते रहे जो लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक के अंदर प्रकाशित होते थे। चलिए अंत में एक गतिविधि करते हैं। नीचे आपको तीन प्रश्न मिलेंगे जिसमें आपको कुछ संकेत दिए गए हैं और इन संकेतों की मदद से आपको इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। प्रश्न संख्या एक, तार के पत्तों या हस्तनिर्मित कागज पर क्या लिखा जाता था? इस प्रश्न के उत्तर में जो शब्द आपको मिलेगा उसका जो दूसरा शब्द का अक्षर है वो डू है और जो अंतिम लेटर है वो पी है। प्रश्न संख्या दो, ज्योतिबा फुले द्वारा लिखित पुस्तक का नाम बताइए और इस पुस्तक का नाम गु से शुरू होता है और री से खत्म होता है। तीसरा प्रश्न है, पुर्तगाली मिशनरियों के द्वारा सबसे पहला प्रिंटिंग प्रेस कहाँ लगाया गया था? और ये दो लेटर को मिलाकर बना हुआ है जिसका पहला शब्द गो है। तो इन गतिविधियों को आप जरूर करें दोस्तों, क्योंकि आप इन गतिविधियों को करने से अपनी समझ को बढ़ा पाएंगे और आपकी समझ बढ़ने से आपके अध्ययन में आपको सुविधा होगी। धन्यवाद।